फ्रेंड्स, आज हम जो रेसिपी बनाने जा रहे हैं, इसे खाने के बाद आपके घर के बच्चे और बूढ़े सभी पिज्ज़ा बर्गर खाना भूल जाएंगे और सिर्फ आपसे यही रेसिपी बनाएंगे। बहुत ही यम्मी टेस्टी रेसिपी है जो सभी को बड़े से लेकर बच्चे तक सबको पसंद आएगी, यकीन मानिए, और बहुत ही आसानी से बन जाती है। तो चलिए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने gas पर एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल चढ़ाया है। इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा। इसी के साथ इसमें दो हरी मिर्च को मैंने काट करके लिया, अदरक लहसुन को मैंने ग्रेट करके लिया है। इन सारी चीज़ों को इसमें डाल देंगे हम और धीमी आंच पर इसे हमें थोड़ा सा भुनना है, बस हल्का सा इसे हमें चला करके थोड़ा सा भूनना है। और भूनने के बाद थोड़ा सा इसमें अब हम डालेंगे ये आधा चम्मच चिली फ्लेक्स। इससे इसका स्वाद इसमें बहुत ही अच्छा आएगा। ये रेसिपी खाने के बाद आपके घर में पिज्ज़ा बर्गर की डिमांड बंद होके बस यही बनेगा। एक बार बड़े से प्याज को मैंने ऐसे मोटा मोटा सा काट लिया। हमें प्याज को भूनना नहीं है, बस हल्का सा सौटे करेंगे हम। और इसी के साथ मैंने एक शिमला मिर्च को भी यहाँ पर काट लिया है मोटा मोटा सा। इसे भी हमें हाई फ्लेम पर बस हल्का सा फ्राई करना है, हमें इसे पकाना नहीं है, बस हल्का सा लूज करना है। और अब हम इसमें डालेंगे एक टमाटर। ये मोटा वाला जो बॉम्बे टमाटर होता है वो मैंने लिया है और इसके बीज निकाल करके लिए हैं। इसे भी मैंने टुकड़ों में काट करके लिया है। इन सारी चीज़ों को ध्यान रहे, बिल्कुल हाई फ्लेम पर हमें बिल्कुल बस थोड़ा सा फ्राई करना है। और इसी के साथ अब हम इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक। बहुत ज़्यादा मसाले हम इसमें नहीं डालेंगे, बिल्कुल कम मसालों के साथ ही ये बिल्कुल यमी टेस्टी सी रेसिपी पसंद बन जाएगी। तो दोस्तों अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। जी देखिए, और ये अब मैंने यहाँ पर ढाई सौ ग्राम के करीब पनीर यहाँ पर ऐसे क्यूब्स में काट करके डाला है। इन्हें हमें पकाना नहीं, बस हल्का सा मिक्स कर लेंगे। और इसमें मैं डाल रही हूँ यहाँ पर दो बड़े चम्मच के करीब टमाटो सॉस डाल करके इसे हमने साइड में रख दिया है। अब मैंने लिए है यहाँ पर ये ब्रेड। ब्रेड आप वाइट ब्रेड या ब्राउन ब्रेड कोई भी ले सकते हैं और ब्रेड को लेकर के ऐसे हम बेल लेंगे। ये देखिए, हमें बेलन की मदद से इसे बेल लेना और इसके किनारे निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, हमने हल्का सा ब्रेड को बेल लिया है जिसे ये चपटा हो गया है। अब हम लेंगे ये बटर को मैंने मेल्ट करके लिया है और इसमें बटर को हम इसके ऊपर लगा देंगे। इससे क्या होगा कि हमारा ये नाश्ता जो है बिल्कुल सॉफ्ट सा बनेगा और क्रिस्पी भी रहेगा। और अब जो हमने ये फिलिंग बना करके रखी है उसे हम इसके ऊपर रख देंगे। ये देखिए, एक चम्मच भर के यहाँ पर हम फिलिंग रखेंगे और फिलिंग रखने के बाद इसे हम कवर करेंगे। ये देखिए ऐसे, लेकिन इससे पहले हम यहाँ पर एक चीज़ और इसमें डालने वाले हैं जो इसका स्वाद और भी बढ़ा देगी।
इसके ऊपर मैंने ये क्यूब चीज़ लिया है, आप प्रोसेस चीज़, मोज़रेला चीज़ कोई भी ले सकते हैं। मैंने प्रोसेस चीज़ को ये ग्रेट करके लिया है और इसे भी हम इसके ऊपर ऐसे डाल देंगे। बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, बिल्कुल पिज्ज़ा का स्वाद आने वाला है। तो घर पर आप ये पिज्ज़ा बर्गर की डिमांड तो होती रहती है और bacchon Se Lekar Bade Tak सभी को पसंद आएगा। और इन दोनों कोनों को ऐसे पकड़ करके टूथपिक की सहायता से ऐसे हम इसे सील कर देंगे। ये देखिए हमने सील कर दिया है और अब ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसी तरह से हम सारी ब्रेड से ये नाश्ता बना लेंगे। ये देखिए बहुत ही आसानी से बन जाता है और ऐसे ये सेट भी हो जाता है। ये देखिए इसी तरह से मैंने सारे नाश्ते को बना करके तैयार कर लिया है। इस और अब हम चलिए इसे बेक कर लेते हैं। तो आप इसे ओवन में भी बेक कर सकते हैं, लेकिन ओवन सबके पास नहीं होता है। तो हम लेंगे एक तवा और तवे को ऐसे बटर या घी लगा करके ग्रीस कर लीजिए। लेकिन इसे पकाने से पहले हम इसके ऊपर ये रोटी वाला तवा लेंगे, इसके ऊपर ये दूसरा तवा ऐसे रखेंगे, वरना डायरेक्ट एक ही तवे पर अगर हम बनाएंगे तो हमारे नाश्ता नीचे से जल जाएगा। और अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर ऐसे तवे के ऊपर ऐसे जितने भी आपके तवे पर ये नाश्ते आ जाएं ऐसे हम रख करके ऐसे, ये देखिए मेरे इस पे तवे पर चार पीसेज आ गए हैं। तो हम इसे रख करके और ढक करके इसे हम मीडियम फ्लेम पर ऐसे आप बटर चाहे तो ऊपर से भी लगा सकते हैं, जिससे बहुत ही क्रिस्पी हो जाएगा। और अब हम इसके बाद इसे ढक करके 10 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर बेक करेंगे। ये देखिए इसे हम ढक देंगे जिससे इसमें से बिल्कुल भी हीट बाहर ना निकलने पाए। मैंने इसे ढक दिया है और 10 मिनट के बाद ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी सा हमारा नाश्ता पिज्ज़ा की स्टाइल में बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो है ना कितना आसान सा ये नाश्ता, और ये बिल्कुल बन, बन करके तैयार हो गया है। और ये देखिए मैंने नाश्ते को तैयार कर लिया है। तो बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता बन करके तैयार है। दोस्तों अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़, अगर वीडियो ज़रा से भी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर Subscribe कर लें। और देखिए नीचे से भी हमारा नाश्ता बहुत अच्छे से रोस्ट हो चुका है, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, बिल्कुल पिज्ज़ा के जैसे। तो अब आपके घर में नाश्ते में यही डिमांड होगी। प्लीज़ दोस्तों रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को Subscribe ज़रूर कर लें।